कहने वालों ने तो, सिखाने वालों ने तो बहुत कुछ सिखाया, कह दिया, पर मानना नहीं मानना नरेश जी अपने हाथ में है। प्रत्येक आचार्य भगवंत ने कहीं न कहीं, कहीं न कहीं हमें जीवन जीने की कला, तरीका सब कुछ सिखाया, पर क्या करे, क्या करे, मात्र और मात्र पर निमित्तों को कोसते कोसते हम अपनी भूल को भूल गए, हम अपनी गलती को आज तक नज़रअंदाज करते रहे। पुनः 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 प्रेरणा देकर सोम प्रभु स्वामी हर श्लोक गाथा में हमें प्रेरित कर रहे हैं कि थोड़ा सा थोड़ा सा विवेक तो जागृत कर। कितनी बड़ी भूल कर रहा है, कितनी बड़ी भूल कर रहा है वह दुर्बुद्धि, वह दुर्बुद्धि, वह मूढ़ बुद्धि जीव गुणी पुरुषों की संगति को छोड़कर यह विमति, विमति यानी विपरीत मति वाला, कुमति, कुबुद्धि, दुर्बुद्धि क्या करता है? गुणिनाम संगम विमुच्चम कल्याणम आकांक्षति। कितना मूर्ख, कितना मूर्ख है जो गुणियों की संगति को छोड़कर दुर्गुणों की संगति, दुर्गुणियों की संगति को प्राप्त करते हुए ये चाहता है कि मेरा कल्याण हो जाए, मैं सुखी हो जाऊं। कितनी दुर्बुद्धि। जैसे जैसे ये आकांक्षा करना उचित नहीं है, ये इच्छा करना उचित नहीं, कैसे? असौ पुमान ध्वस्तदत् धर्मावांछिति, जैसे वह पुरुष दया के बिना ही धर्म चाहता है। आज जीवों ने निषेध करना सीख लिया है निर्मल जी जैसे। I know महाराज, धर्म हम जानते हैं, आप क्या जानते हो? दया कोई धर्म थोड़ी ना है, दया धर्म नहीं है। सिंह जी, लोगों ने निषेध करना प्रारंभ कर लिया दया का। दया का निषेध करोगे तो धर्म कहाँ जाएगा? वे दुर्बुद्धि है। एक नीति सिखाते हुए सोमप्रभ स्वामी ने कई बातों को साध ग्रहण करते हुए कहा कि भूल से भी मत कह देना, दया तो व्यवहार से है, करुणा तो व्यवहार से है। अरे दया करुणा अगर नहीं है तुम्हारे पास, तो तुम्हारे पास अहिंसा नाम का धर्म बचा ही कहाँ है? ये सब यहाँ कैलाश जी कहते हैं लोग, पर जाके सुनो ना, इनसे पूछो बगल में बैठे हुए। नहीं कहा कि ऐसा निषेध किया जाता है, साफ साफ निषेध किया जाता है। दया तो व्यवहार है, दया नहीं करनी चाहिए।
कई जगह तो स्लोगन लिखा गया सब।
योग का कारण।
लिखने वाले कौन? सुनो फिर, सुधरो फिर, सुधर जाओ ना। दीवाल किसकी, रंग किसका, हाथ किसके, बुद्धि किसकी? दुर्बुद्धि की। हम सद्बुद्धि है तो थोड़ा तो विचार करो, दया हिंसा का मूल नहीं है। भले ही व्यवहार से निश्चय से हमें कथन को समझने की आवश्यकता है। यहाँ झूठ लिख रहे हैं क्या? यहाँ सोमप्रभ स्वामी झूठ लिख रहे हैं क्या? वह पुरुष दया से बिना धर्म चाहता है। जो पुरुष दृष्टांत दिया पर दृष्टांत में भी दृष्टांत घटित कर लिया कि दया से रहित कभी धर्म होता ही नहीं है, होता ही नहीं है। व्यवहार दया बाहर के जीवों के प्रति होगी और संजय जी निश्चय दया स्वयं के जीव के प्रति नहीं होगी तो तुम अहिंसा धर्म को मान ही नहीं सकते, नहीं होगी। दया से बिना धर्म मानना ये दुर्बुद्धि का काम है। और च्युत नया यशा वांछति, न्याय मार्ग को से च्युत होकर यश चाहना, कीर्ति चाहना, भूल मत करना दिवाकीर्ति, तुम न्याय मार्ग को छोड़कर कभी कभी यश ख्याति प्राप्त नहीं कर सकते। कितना ही माइक से सबके सामने कुछ भी कह लेना, पर अंदर बाहर कुछ भिन्न भिन्न अन्याय न्याय की बातें चल रही है, कुछ का कुछ विचार, कुछ का कुछ कथन चल रहा है, तो कभी कभी तुम्हारी यशा कीर्ति दिवाकीर्ति नहीं होगी, नहीं होगी। न्याय मार्ग से च्युत होकर यश चाहता है कौन? दुर्बुद्धि। जो सज्जनों को छोड़कर दुर्जनों का संग लेकर दुर्जनों के साथ होकर अपने आप को, अपने आप के जीवन का कल्याण करना चाहता है, वो मूर्ख क्या सोचता है? धर्म दया से रहित है, दया छोड़कर मैं धर्म कर लूंगा, मैं अन्याय के मार्ग से न्याय को छोड़ते हुए यश प्राप्त कर लूंगा। प्रमत्ता वित्तम वांछति, प्रमादी पुरुष को धन का चाहना। जैसे प्रमादी आलसी पुरुष कितना ही धन को चाहे पर धन मिलने वाला रत्नेश जी नहीं है। बिना मेहनत किए, बिना मेहनत किए धन आता है? नहीं आता। बिना मेहनत किए धन दौलत आती ही नहीं है। धन कमाने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। प्रमादी जीव, प्रमादी जीव कभी धन प्राप्त नहीं कर सकता। ये एक एक सुक्तियां पंडित जी नीतियां है। एक एक सुक्तियां जो दृष्टांत के रूप में दी है ना, वो भी जीवन जीने की कला सिखाने वाली है। जबकि दृष्टांत कुछ वकील साहब अलग है। दुर्बुद्धि संगति सुसंगति छोड़ता है, सज्जनों की संगति से दूर होता है। ऐसा ना करे इसलिए दृष्टांत भी क्या गजब के दिए। एक एक सूत्र, एक एक सूत्र भी अगर एक एक पंक्ति भी समझ में आ जाएगी तो जीवन बदल सकता है। पर हम बदलना नहीं चाहते महाराज। आप बदलना चाहना है तो हम नहीं बदलेंगे।
हम नहीं बदलेंगे, बदलना तो पड़ेगा। निष्प्रतिभा काव्यम वांछति वांछति, प्रतिभा है नहीं है और काव्य रचना कर रहे हैं। इधर की दो पंक्ति उठाई तो उधर की चार पंक्ति चुरा ली। वो पाटनी कहते मैंने स्वरचित कविता है, सुन लो। बता रहा हूं, तुम अकेली पाटनी हो क्या? बता रहा हूं मैं, तुम्हें क्यों बुरी लगी? मतलब तुमने करी है गड़बड़। हम तो सीधी कह देते भाई, जिसको बुरी लग रही मसाला वो मसाला लगाना छोड़ दे, क्योंकि बिना मसाला का भोजन और बिना साले का घर अच्छा नहीं होता ना। इसलिए पढ़ो, निष्प्रभता प्रतिभा से रहित काव्य रचना, जिसके पास बुद्धि नहीं है, अकल ही नहीं है, टुकड़े टुकड़े करते हुए क्या काव्य रचना करोगे? वो चोरी कहलाएगी, आप कवि नहीं कहलाएंगे, आप कभी नहीं कहला सकते हैं। शमदमय शून्य तपावांछति, मन और इंद्रियों के दमन से रहित पुरुष तप करना चाहता है। ढोंग तो करेगा, तप नहीं कर पाएगा। मन और इंद्रियां दोनों को, दोनों को तुम्हें दमन करने की शक्ति प्राप्त करनी होगी, तब तुम्हारा तप है। अल्प मेधा श्रुतम वांछति, अल्प बुद्धि ज्ञान को चाहता है। ज्ञान भी चाहते हो तो बुद्धि को, सोच को बड़ा करने का प्रयास करो, तब कुछ काम बन पाएगा आदेश जी, नहीं तो सब निरादेश हो जाएगा, सब काम बिगड़ जाएगा। आलोचना वत्सालोचनम वांछति, अंधा व्यक्ति, आंखों से रहित व्यक्ति, आंखों से रहित व्यक्ति देखना चाहता है। क्या बिना आंखों से देख सकते हैं? बिना आंखों से देख सकते हैं। देखने का मतलब मात्र देखना ही ग्रहण करना, नहीं तो निर्मल जी बहुत ज्ञानी कहते महाराज जी I know दर्शन मात्र चक्षु दर्शन थोड़ी होता है, और चक्षु दर्शन से देख लें। यहाँ कोई उस दर्शन की बात नहीं, देखने की बात हो रही है। नहीं तो शब्दों में पकड़ने वाले ज्ञानी कम थोड़े निवेदिशा में, नाम ही विदिशा है। आओ, चंचल मना न च ध्यानम वांछति, चंचल मन वाला ध्यान चाहता है, ये कतई संभव नहीं है। जैसे चंचल मन वाला ध्यान नहीं कर सकता, आंखों से रहित देख नहीं सकता, अल्प बुद्धि ज्ञानी नहीं हो सकता, मन और इंद्रियों को जीते बिना तप नहीं किया जा सकता, प्रतिभा बुद्धि के बिना काव्य रचनाएं नहीं हो सकती, प्रमादी पुरुष धन को प्राप्त नहीं कर सकता, न्याय मार्ग को छोड़ने से कभी यश नहीं मिलता है, दया से रहित धर्म नहीं होता है। बिल्कुल ऐसा ही, बिल्कुल ऐसा ही कभी भी, कभी कभी भी दुर्गति या दुर्कुसंगति के निमित्त से आपका कल्याण, कल्याणमल जी नहीं होगा। संगति प्राप्त करनी होगी। क्यों? क्या नहीं मिलता संगति से? क्या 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 कुछ नहीं मिलता संगति से? सब कुछ, सब कुछ मिल सकता है। क्यों? आगे कह रहे हैं, हरति कुमति भिन्ते मोहम करोति विवेकिना, जो गुणोत्तम संग कुमतिम हरति, जो गुणी पुरुषों की संगति होती है ना, दुर्बुद्धि को भी हर लेती है।
दुर्बुद्धि को भी हर लेती है, दुर्बुद्धि को भी हर लेती है। अगर सज्जनों के साथ रहोगे ना तो कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, भले ही एक दो चार प्रतिशत, पर कुछ प्रतिशत प्रभाव तो पड़ता ही पड़ता है, पड़ता ही पड़ता है। दुर्बुद्धि ठीक हो जाएगी तुम्हारी, दुर्बुद्धि ठीक हो जाएगी, संगति को प्राप्त कर लो। मोहम भिनते, मोह नष्ट होकर देती है। कौन? सत्संगति, सत्संगति, गुण पुरुषों की, सज्जन पुरुषों की संगति नियम से तुम्हारी दुर्बुद्धि भी ठीक कर लेती है, मोह भी नष्ट कर लेती है। हाँ, कुछ जो विशेष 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 दुर्बुद्धि होते हैं उनको भगवान नहीं सुधार पाए, उन्हें भगवान की संगति नहीं सुधर पाई, फिर हम जैसों की और आप जैसों की तो कहना ही क्या। हाँ, उनके तीव्र पाप का उदय है, कहाँ समझ पाया था मारीची, भाग ही गया था बेचारा समोसरण से, भाग ही गया था समोसरण से। अब देखते हैं कितने लोग निर्मल जी भाग लेते पंडित जी समोसरण विधान से। मारीची समोसरण से भाग गया था, पाटनी पहले कहता है समोसरण विधान से हम भाग रहे हैं। वहाँ तो एक ही समोसरण से भाग गया था, कितने भवों तक भटका था। यहाँ विदिशा में 25 समोसरण लगने वाले, अब कौन कौन भागते और कौन भाग लेते हैं देख लेते। जो पुण्यात्मा है वही भाग लेगा, और जो मारीची जैसा, मैं पापी थोड़ी कह रहा हूँ आपको, बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ, जो मारीची जैसा होगा ना वो बेचारा दीर्घ संसारी उस समोसरण विधान से भी भाग लेगा। सोचो, अभी कह रहे थे वकील साहब, यहीं पे समोसरण विधान हुआ था ना, इसी प्रांगण में वह एक समोसरण विधान गुरुजी के सानिध्य में हुआ था। कितना सौभाग्य है कि गुरु के आशीर्वाद से वही एक के कितने साल हो गए, लगभग 18 साल हो गए, अठारह सोलह साल कुछ, सोलह अठारह बीस अठारह साल हो गए ना, अठारह साल हो गए। तो देखो वो तो 5 साल में दुगना होता ही है ना, 5 साल में ब्याज सहित भी दुगना होता है, तो कितना पुण्य बढ़ गया है विदिशा वालों का। तब एक समोसरण विधान हुआ था, अब 24 और एक 5 ऐसे 25 समोसरणों के साथ आप विधान में बैठोगे, वह 101 भगवान आपके चारों दिशाओं में तो आपको देखने मिलेंगे। आप सोच लेना, मैं भाग लेना है कि भाग लेना है। क्यों रत्नेश जी? भले ही कृतकारित अनुमोदना से जो जैसा, ये तो पक्का है नरेश जी, जो जहाँ जैसा प्राप्त करेगा भाग लेगा उसको वैसा मिलेगा, और जो भाग लेगा उसको वैसा मिलेगा। इसलिए निर्णय कर लेना मयूर, तुम्हें तो भाग लेना है, भाग लो, भाग लो। कितनी कितनी गजब की बात कह रहे हैं, मोह नष्ट हो जाता है, विवेक संपन्न हो जाता है। अरे मूढ़ बुद्धि भी हो ना, संगति में पहुंच जाओगे ना तो अपने आप काम हो जाता है, अपने आप काम हो जाता है। थोड़ा सा पुद्गल पुद्गल द्रव्यों को ही तो समझो। फिजिक्स की लैब में बैठे ना, ये बता रहे थे कल बहुत सारे लोग, महाराज ये यहाँ था वहाँ था, वो फिजिक्स की सेठ जी लैब है तो थोड़ा सा फिजिक्स भी तो समझना पड़ेगा। लंबे समय तक चुंबक को लोहे के साथ चिपका के रख लो तो लंबे समय तक चुंबक को लोहे के साथ चिपका के रख लो और लोहा, लोहा छोटा और चुंबक बड़ा है तो लोहा भी चुंबक बन जाता है। वो फिजिक्स तो हमने पढ़ा है, पर जीवन का फिजिक्स ये भी तो द्रव्य है, इसमें भी तो भौतिक शास्त्र है, जिसमें भी तो भौतिक शास्त्र है, पर वो कहाँ हम पढ़ते हैं। उस लोहे को तो चुंबक करने के लिए वह बहुत बचपन में खूब चुंबक लेके घूमे होंगे, खेले होंगे मिट्टी में, वहाँ तो उस लोहे को खोज रहे हैं, इस लोहे को भी तो चुंबक बना लो, इस लोहे को भी तो पुण्यात्मा और धर्मात्मा बना लो। पुनः मौका मिले नहीं मिले, कोई ठिकाना नहीं, कोई ठिकाना नहीं है। वह अक्टूबर भी देखते देखते शुरू हो गया। आज दो अक्टूबर है ना, आज दो अक्टूबर है, हैं बस बाईस दिन दिवाली के। आज दो अक्टूबर है, और भी किसी निमित्त से दो अक्टूबर याद करते। सोचो, वह किसी जीव के निमित्त से तारीख, तिथि, वार भी पुण्य, ये संगति का असर है, संगति का असर है। दिनांक भी प्रसिद्ध हो जाती है, तारीख भी प्रसिद्ध हो जाती है किसी व्यक्ति के निमित्त से, क्योंकि याद तो हर किसी को किया जाता है, मारने वाले को भी और मरने वालों को भी, भाग लेने वालों को भी और भाग लेने वालों को भी। नरेश जी निर्णय करना है, भाग लेना है कि भाग लेना है। बाकी तो हम भाग लेते ही रहे, इसमें भी भाग लेना है। क्या पता पुनः कब चौबीस पच्चीस और क्या वह दृश्य होगा, अनुभव कर लेना। पढ़ते हैं दो तीन और नीति बता रहे। रीतिम वितरती, प्रीति को विस्तृत करता है। नीतिम सूते, न्याय नीति को उत्पन्न कराता है। सज्जन पुरुषों की संगति ही तुम्हारे जीवन में न्याय नीति ला सकता है। बाकी जीवन भर तो अन्याय अन्याय करते ही आए हैं, अन्याय ही करते आए हैं। विनीतना विनीतताम तनोति, विनय गुण बढ़ाता है। सज्जनों के साथ रहने से, गुणीजनों के साथ रहने से वह तुम्हारा विनय गुण बढ़ता है। यशो प्रथयति, यश का विस्तार होता है। धर्मम धत्ते, धर्म को धारण करता है। दुर्गतिम व्यापोहति, दुर्गति को भी दूर हटाता है। नृणाम किम अभीष्टम न जनयति, अरे ऐसा क्या अभीष्ट है, ऐसा क्या अभीष्ट है जो आज तक गुणों के, गुणियों के साथ रहने से नहीं हुआ। सब सब अभीष्ट मनुष्यों को प्राप्त हो सकते हैं। जो आप चाहो वह सद्गुण आप उन गुणियों के, सज्जनों के साथ रह के प्राप्त कर सकते हो। पर वो ही वो ही वो ही मुकेश जी कर सकता है जिसका स्वभाव गोच नहीं है। गोच नहीं जानते?
गोच नहीं जानते। वह शैलेन जी थनों पे लग के भी दूध की जगह खून चूसता है। वो दुर्जन है, इसलिए वहाँ गुणों को जगह वह उस दोषों को ही खींचता है। हम गोच नहीं बने, हम कोच बने। हम गोच नहीं बने, हम कोच बने। जैसे ये कोच उस बालक के दुर्गुणों को निकालकर उसको खेलने में, पढ़ाई में आगे बढ़ाता है, ऐसे ही गुणों को, दुर्गुणों को निकालकर गुणों को बढ़ाने का प्रयास करे तो ही हमारी गति संगति और सदगति रूप होगी, नहीं तो फिर दुर्गति। दुर्गति आप ही ने कहा है, मैंने नहीं बोला। आप ही लोग बोलते हो, मैं क्या करूं? आप ही की निश्चित है सो आपने बोल दिया। मैं तो नहीं बुलाता, मैं कुछ कहाँ बुलाता हूँ संगीत, मैं इतनी दूर बैठा हूँ, एक द्रव्य तो दूसरे द्रव्य का कुछ करते ही नहीं आपके बड़े मंदिर में। मैंने क्या किया? मैं तो कुछ करते ही नहीं हूँ। समय हो गया है, समय को पुनः समय पर समझने के लिए कल से उस शीतल संयम महोत्सव को हम सभी मनाएंगे। कितना बड़ा सौभाग्य है पंडित जी कि 9 तारीख एक नहीं, लोगों को एक मौका नहीं मिलता, लोगों को एक मौका नहीं मिलता। और 6 से लेकर 14 तक के आपने तीन तीन चार चार ऐसे स्वर्ण मौसम, अ, महोत्सव और पता नहीं क्या क्या मनाने का मौका प्राप्त कर लिया है। ये विदिशा के पुण्यात्मा जीवों का ही पुण्य है, क्योंकि हर कोई पुण्यात्मा नहीं है। जो भाग ले रहे हैं वे कोई पुण्यात्मा नहीं है, जो भाग लेंगे वे ही पुण्यात्मा है। वह 9 तारीख को भी हम आचार्य भगवान के जन्म दिवस को भी और वह स-, 25 समोसरणी विधानों को भी हम उत्साह के साथ संजय सेठ जी और संजय पारस महल निर्णय करना, भाग लेना है कि भाग लेना है। उदास हो गए, क्या बात है आज? दुखी हो, नाराज हो, खुश है? देखते हैं कितने खुश है। करेंगे समय पर समय की बात। कल से उन विद्वानों की संगति को प्राप्त करना है, क्योंकि बात संगति की चल रही थी और वे आ रहे हैं और हम ही घर बैठे तो क्या मतलब। इसलिए जो अपनी मेहनत करके अपने गुणों को, ज्ञान को समझाने बताने आ रहे हैं, प्रयास करेंगे कि उनकी भी संगति प्राप्त करके आप अपनी सदगति को प्राप्त करें दुर्गति की जगह। समय पुनः समय पे मिलने का करेंगे, क्योंकि समय पे किया गया काम समय को दिलाता है। बोली भगवान महावीर स्वामी।